इंदौर के एरोड्रम थाना क्षेत्र में कल एक नाबालिग बच्ची की सेल्फी लेने के चक्कर में फांसी लगने से मौत हो गई थी। वहीं पूरे मामले में एक नया मोड़ सामने आया है कि नाबालिग बच्ची ने सेल्फी के चक्कर में फांसी नहीं लगी, बल्कि नाबालिग बच्ची ने सुसाइड किया था, जिसका खुलासा पुलिस ने आज किया। दरअसल पूरी घटना एरोड्रम थाना क्षेत्र की है, जहाँ एरोड्रम क्षेत्र में रहने वाले कांस्टेबल की 12 साल की बेटी आयुषी की सेल्फी लेने के चक्कर में फांसी लगने से मौत हो गई थी। वहीं बच्ची ने घर में कुर्सी पर खड़े होकर गले में फंदा लगाते हुए सेल्फी भी ली थी। आयुषी ने फंदा दो दुपट्टे को जोड़कर बनाया था। पता चला है कि बच्ची किसी एप्लीकेशन पर लगातार वीडियो देखा करती थी। कई वीडियो में मैजिक के जैसे फंदा लगता था और फिर खुल जाता था। वहीं एएसपी प्रशांत चौबे के अनुसार आयुषी की जेब से एक पत्र मिला है, जिसमें वह अपनी सहेलियों को सॉरी कह रही है। उसने लिखा है कि हमारे बीच जो बातचीत हुई उसे भूल जाना, हमारे बीच जो गलत फहमियां हैं उसे भी भूल जाना। इसके अलावा उल्टे हाथ पर किसी नुकीली वस्तु से भी उसने सॉरी लिखा है। वहीं मृतक आयुषी के मोबाइल में एक सेल्फी भी मिली है, जिसमें नाबालिग आयुषी सेल्फी लेते हुए दिख रही है। वहीं पुलिस भी अब सेल्फी के चक्कर में मौत न मानते हुए सुसाइड ही मान रही है। बहरहाल पुलिस पूरे मामले की जाँच कर रही।
सर एरोड्रम में एक मामला आया था जो सेल्फी लेते वक्त फांसी लग गई थी उसमें नया मोड़ आया है क्या नया मोड़ सुसाइड नोट सुसाइड नोट में क्या था?
और जैसा कि आपने कहा, एक तो सेल्फी लेते वक्त नहीं कह सकते हैं अपन, क्योंकि इसमें विधिवत एक नोट मिला हुआ है और उसके अलावा हाथ पे भी जिस टाइप से जो, जो लेख मिला है उसमें सॉरी लिख किया है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं इसमें सुसाइडल इंटेंशन था और मृतिका बच्ची का। तो अपन ये तो नहीं कह सकते कि सेल्फी के लिए ये हुआ है, लेकिन एक सेल्फी भी मिली है और इन्वेस्टिगेशन उसमें जारी है और जो नोट लिखा गया है उसमें भी उसने अपने किसी दोस्तों के लिए कुछ ऐसा ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं, हालाँकि उससे कोई अपराध तो नहीं बनता है, लेकिन उसमें कुछ ऐसा इंडिकेशन है कि शायद अपने जो बच्चों के आपस की दोस्ती के होती है अपनी उसकी जो कोई एक जो लड़की फ्रेंड है उसकी छोटी सी, उसके लिए कुछ उसने ऐसा लिखा है जिस पे पुलिस जाँच कर रही है और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि एक्चुअल कारण क्या है पता चले।
सर कितने वर्ष की थी ये बच्ची और कहाँ की रहने वाली थी?
ये एरोड्रम थाना क्षेत्र का मामला है और और पहचान हम उजागर नहीं कर सकते, लगभग बारह साल उम्र है।